आज मैं आपको मायापुरी मैगजीन के पॉपिलर कॉलम मानो या ना मानो की एक कहानी बताने जा रही हूँ दिलीब कुमार वहिदा से शादी करना चाहते थे एक समय था जब दिलीब कुमार वहिदा से शादी करना चाहते थे वे अपनी शादी के बारे में मदरास के एक प्रसित जोतिशी के पास गए तो उसने उनके संबंद में भविश्यवानी करते हुए कहा तुम उस लड़की से शादी करना चाहते हो जिसका नाम वह से शुरू होता है पर याद रखो तुमारी शादी कभी भी उस लड़की से नहीं होगी तुमारी शादी होगी उस लड़की से जिसके नाम का पहला अक्षर है सर और यह भी याद रहे कि यह शादी अश्चर्य जनक रूप से आज से 60 दिनों के भीतर हो जाएगी और हुआ भी ऐसा ही उस भविश्यवानी के 60 दिनों के भीतर भीतर दिलीब कुमार की शादी सायरा बानों से हो गई